बार्बाडोस की धर्टी पर दच्छिड अफ्रीका को टीट्वन्टी विश्वकप दोज़र चौब दोज़र चौबिस के फाइनल में हराकर रोहिद ब्रिगेड डे तिरंगा लराया था तारिक 29 जून 2024 के दिन टीम इंडिया ने सिर्फ एक मैच टूर्णामेंट या ट्रॉफी नहीं जीती थी बलकि करोडो भार्टियों का 11 साल लंबा इंतिजार खत्व कर दिया था टीम इंडिया ट्रॉफी जीतने के बाद बार्बाडो सी सीधे दिल्ली पहुची जहां टीम इंडिया ने प्रधान मंत्री से मुलकात की जिसका वीडियो अप सामने आ चुका है कप्तान रुहिस सर्मा से जीत के पल के बारे में पूछते हुए पियम मोदी ने पूछा कि आप काफी इमोशनल लग रहे थे और आपने मैदान में जाकर जब मिट्टी खाई उस पल के बारे में आप क्या कहेंगे जीत के मिट्टी क्यों चकी पियम मोधी का सवाल और रुहिस सर्मा ने इसका जबाब किस अंदाज में दिया और उस पल को याद करते हुए रुहिस सर्मा ने मिट्टी क्यों चक्की उसकी वजह बताई देखिए इस वीडियो में मेरे लिए खुशी के बात है कि अपने देश को उत्सां से भी और उत्साव से भर दिया और देश वाच हो गए है सारी आशा पेक्षाओं को अपने जीत दिया है वही तरफ से बहुत-बहुत बढ़ाई आपको आम तोर पर मैं देखाद दक्तर में काम करता रहता हूं तो ठीकि इस पार मैं पीमी पी चल रहा है वासा भाई भी चल रहती जाग के दरी दिवाना जा भाई मैं लेकिर आपने तो ने शांदार अपने टीम स्विरीट को भी दिखाया है अपने टालेंट को भी दिखाया है और पेशंस नजा रहा था मैं देख रहा था कि पेशंस ना शो हरवड़ी नहीं थी अने बड़ा आपनों इस्वास से भढ़ा हुआ आपनों को तो मेरी तरफ साब को बहुत-बहुत बढ़ाईय साथ पहले तो मैं शुक्रिया कहना चाहता हूं आपका कि आपने हमें मौका दिया आपको आपके साथ मिलने का और आपने जब हम नवंबर में अमदबाद में हम वो मैं अचा रहे थे तो वहां पे भी आप आये थे जमामाना थोड़ा समय इतना अच्छा नहीं था तो हमें मैं सिर्फ यह काऊंगा कि जो रोहेत और इन सब लड़कों ने बहुत जो फाइटिंग स्पिरेट दिखाई है जो नेवर से डाय अटिक्यूड दिखाई है बहुत मैचेज में फाइनल में जाके भी वह बहुत मतलब इन लड़कों का बहुत क्रेड़ेट है इसमें बहुत मैंनत की है इन लड़कों ने बड़ी खुशी कि बात है कि जो इन लड़कों ने इंस्पाइर किया है जो यंघ जनरेशन आएगी यह लड़के भी इंस्पाइर हुए है टू थाउंगा जो विक्तरी थी उसको देख के बड़े हुए है काफी ओलड़के तो अभी इन करना चाहता है। हर्याना का कोई भी वेक्ति हो वो हर हालत में खुछ लेता है। वो हर चीज में खुछ ही डूटता है। रहित मैं इस पल के पीछे आपका मन को जानना चाहता है। जमीन कोई भी हो, मिट्टी कहीं भी जी हो। लेकिन क्रिकेट का जिन्दगी ही पीछ पे होती है। और आपने क्रिकेट की जिन्दगी है उसको चुमा। यह को हिंदुस्तानी ही कर सकता है। जहां पर हमें वो विक्टरी मिली। उसका मुझे बस एक पल जो था। वो हमेशा याद रखना था और वो चकना था बस। क्योंकि उस पिछ पर हम खेलके उस पिछ पर जीते हैं। क्योंकि हमने सब लोगों ने उस चीज़ का इतना वेट किया। बहुत बार हमारे बिल्कुल पास में आया था वोल्लकप। बढ़ हम आगे नहीं जा सके। लेकिन इस बार सब लोगों के वज़े से हम उस चीज को आसिल कर सके तो वो पिछ मेरे लिए बहुत मतलब ये था कि उस पिछ पे हमने वो जो भी हमने किया उस पिछ पे गया तो इसलिए वो बस उस मोमेंट पे वो हो गया मेरे से हम लोगों ने पूरे टीम ने इस चीज के लिए इतना मेहनत किया था और वो मेहनत हमारी रंग लाई उस दिन हर देश में से लिए मार्क किया होगा लेकिन रोईत मैंने दो एक्स्ट्रीम चीजे देखी इसमें मुझे इमोशन्स न जा रहा था और जब तुम टॉफी लेने जा रहा है थे जो नृत्य होता है उसके पीछे ये था कि जिसे हम सब के लिए इतना बड़ा मोमेंट था वो और हम सब लोग इस चीज का इतने साल से इंतजार कर रहे थे तो मुझे लड़कों ने बोला कि आप सिव ऐसे ही मत जाना चलकर कुछ अलब करना तो ये चहल का इड़िया था क्या चहल और कुल दीट चहल और कुल दीट झाल